राजधाने दिल्ली के सरकारी अस्पतालों में लापरवाही कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन दिल्ली सरकार के बाबु जगजीवन राम अस्पताल में लापरवाही की कई हदे पार करती गई हैं जहां गंभीर रूप से घायल पाट साल की मासूम बच्ची को रैफर किया गया लेकिन उसे एंबुलेंस से वा उपलब्द कराए बिना ही हॉस्पिटल से बाहर कर दिया गया मा एक हाथ में बच्ची और दूसरे हाथ में ग्लुकोस की बॉटर लेकर पहले तो अस्पताल के बाहर ही भटकती रही और उसके बाद अस्पताल से कुछी दूरी पर ही वहां सड़क की किनारे आखिर कार ठक कर बैठ गई और लोगों से एंबुलेंस उपलब्द कराने की स दखायता मांगने लगे दरसल पाँट साल की रूची आस पास इलाके के स्वामी शद्धानंद कॉलोनी के रहने वाली है जो के खेलते हुए घर के जीने से नीचे खिरी और उसके सर पर गंभीर चोट आई है आननफानन में परिवार इलाज के लिए बच्ची को नजदी की दिल्ली सरकार के बाबु जग जीवन राम अस्पताल लाया जहां उसे प्रात्मिक इलाज तो दे दिया गया दूसरे अस्पताल में रैफर भी कर दिया गया लेकिन ग्लूकोस की बोतल लगा कर बिना एंबुलेंस उपलब्द कराये अस्पताल से बाहर भीज दिया गया जि अफ़ी देर तक एंबूलेंस नहीं मिली तो वहां कुछ ही दूरी पर जाकर ठक कर बैठ गई जिसके बाद इलाके के ही कुछ समाज सेवी द्वारा उसकी सहायता की गई और एंबूलेंस उपलब्ध करा कर उसे अस्पताल भेचा गया जहां एक तरफ दिल्ली सरकार स्वास्त सेवाओं को दुरुस्त करने की बात करती है अन्य राजियों में भी दिल्ली की स्वास्त सेवाओं का उधारन दिया जाता है वहीं दिल्ली सरकार के ही अस्पताल में एक घायल बच्ची और उसकी पीडित मा को बीना एंबूलेंस उपलब्ध कराए ग्लूकोस की बोतल हाथ में लेकर अस्पताल से बाहर भेज दिया जाता है जो ऐसे तमाम दावों की पोल खोल कर रख देती है कि फिल्हाल बच्ची को इलाज के लिए दूसरा स्पताल भेज दिया गया अब सवाल यहां होता है कि जो भी वैक्ती इस लापरवाही के लिए दोशी है उसके खिलाफ क कोई कारिवाई की जाए या फिर इतनी बड़ी लापरवाही को भी अंदेखा किया जाएगा दिल्ली से संजे सिहिक रिपोर्ट आज नहीं हो पाया अब क्या कहना चाहते हैं इस बच्चे को अहला तो लग रहा कर ज्यादा सुएस है यह उपर करने ब्लेडिंग अधिक नेडिग अधिक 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 अधिक